8.6.2 भारत में राष्टरवादी आंदोलन भारत बृतेन के अधीन था और यहां के राष्टरवाद का विकास अंग्रेजी शाषन के खिलाफ हुआ था सन 1857 में भारती सैनिकों वा पुराने शासकों ने अंग्रेजों को भगाने का पुरजोर प्रयास किया लेकिन वे विफल रहे वे लोग मुलतः पुरानी शाषन प्रणाली वापस लाना चाहते थे भारत में एक आधुनिक लोकतांतरिक राष्टर बनाने की लड़ाई की शुरुवात 1880 के बाद हुई जिसका सूत्रपात भारत में उभरते नय मध्यमवर्ग ने किया भारत के नय मध्यमवर्ग की खासियत यह थी कि इसमें भारत के हर प्रांध से और हर धर्म और जाती के लोग सम्मिलित थे इसमें दादा भाई नौरोजी और फिरोश शाह जैसे बुद्धी जीवी बाल गंगा धर तिलक और गोखले जैसे नेता बदरुद्दीन तयब जी और रहम तुल्लाह सयानी पंडिता रमाबाई, लाला लाजपत राय, जी सुब्रमनयम अयर और राम स्वामी मुदलियार, वामन राव लाखे, पंडित सुन्दर लाल शर्मा, राश बिहारी बोस आदी कई देशभक्त शामिल थे यहां तक कि भारत में रहने वाले कई अंग्रेज जैसे A.O.H.E. वा एनी बेसेंट भी इस प्रक्रिया में सम्मिलित थे यह मध्यमवर्ग एक तरह से पूरे भारत का और उसके विभिन समुदाय का प्रतिनिधित्व करता था इस वर्ग की विशेषता यह थी कि उन लोगों ने अंग्रेजी सिक्षा प्रात की थी और यूरोप के लोकतांतरिक और रास्टरवादी विचारों से अउगत थे और उनके प्रति आस्था रखते थे वे मानते थे कि भारत को एक आधुनिक विक्सित रास्टर बनाना है तो उसे पुरातन पंथी या सामन्ती रास्ते पर नहीं बलकि लोकतंतर, विज्ञान और और द्योगी की करण के रास्ते पर जाना होगा इन्होंने मिलकर सन 1885 में अखिल भारतिय रास्ट्रिय कॉंग्रिस की स्थापना की जो हर साल मिलकर देश की दशा और उसकी जरूर्तों पर विचार विमर्ष करती थी और ब्रिटिश शाशन को सुधार के लिए ग्यापन देती थी सन 1905 से 1902 के मध्य का दोर लाल बाल पाल लालाल लाजपत राय बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंदर पाल के नेत्रित्व का युग था इनके नेत्रित्व में हुए आंदोलनों के कारण भारती लोगों में रास्टवादी भावनाओं का विकास हुआ अंग्रेजों की नीती से प्रभावित किसान, मजदूर, आदिवासी, दलित और महिलाएं अपने अपने इस्तर पर शासन के खिलाफ संघर्ष करने लगे थे जगा जगा ऐसे लोगों के विद्रोह एवं आंदोलन चलने लगे उलेखनी बात यह थी कि वे न केवल अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे बलकि भारती समाज की कुरितियों का भी पुरजोर विरोध करने लगे थे वे चाहते थे कि भारत में जमिनदारी बेगारी आदी शोशन कारी विवस्थाएं खत्म हों और महिलाओ दलितों आदी के खिलाफ भेद भाव समाप्थो राश्ट्री आंदोलन में गांधी जी की भुमिका सन 1915 में गांधी जी दक्षिन आफरिका के शाषन के विरुध संघर्ष कर रहे थे भारत लोटे उन्होंने राश्ट्रवादी आंदोलन और अन्य आंदोलनों के बीच जुडाओ बनाया और किसानों, आदिवासियों, मजदूरों, महिलाओं वो वन्चित वर्ग की समस्याओं को राश्ट्रवादी आंदोलन के तहत उठाया यही नहीं गांधी जी ने ऐसे स्वराज की कल्पना की जिसमें भेदभाव और असमानताय नहूं और यह कहा कि हमारा उद्देश केवल अंग्रेजों को हटाना नहीं है बलकि भारत में सामाजिक बदलाव लाना है वे इसके लिए हिंसात्मक आंदोलन के पक्ष में नहीं थे उन्होंने एक नए तरह के आंदोलन की पैरवी की जिसे सत्याग्रह नाम दिया इस तरह के आंदोलनों ने भारत में रास्ट्रवाद को बहुत मजबूत बनाया अब साधारन जन अपने आपको एक देश का हिस्सा समझने लगे थे उनकी अलग भाषा, संस्कृती, वेशभूसा होते हुए भी एक भावना पनब गई कि हम एक रास्ट्र का हिस्सा हैं और इसने उनको एक सूत्र में बांधने का काम किया अंग्रेजों की कई कोशिशों के बावजूद ना तो यह रास्ट्रवादी भावना दबाई जा सकी और नहीं लोगों को किसी भी तरह का समझोता करके अंग्रेजों की अधीन रहने को तयार किया जा सका लोग पूर्ण स्वराज की मांग पर अड़ गया सन 1942 में अंग्रेजों भारत छोडो के नाम से एक विशाल आंदोलन किया गया गांधी जी के नेत्रितों में चल रहे रास्ट्री आंदोलन से कई लोग औस हमत थे इन्ही सब के बीच भारत अगस्त सन 1947 में भारत और पाकिस्तान दो अलग रास्ट्रों में बट कर आजाद हुआ स्वतंत्र भारत का सम्विधान बनाने के लिए एक सभा बैठी और उस सभा की ओर से एक कमेटी बनी जिसके अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अमबेट कर थे लगभग तीन साल के विचार विमर्ष के बाद जन्वरी सन 1950 में सम्विधान बना जिसमें भारत को एक लोकतांत्रिक गणराज्य घोशित किया गया जो भारत के लोगों में समानता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुत्व हासिल करने के उद्देश्य को लेकर काम करेगा सम्विधान के तहत हर नागरिक को कई प्रकार की स्वतंत्रताएं और अधिकार दिये गए इस तरह भारत एक आधुनिक लोकतांत्रिक राष्ट्र राज्य बना